हेलो बच्चो आज हम फर्स्ट क्लास की हिंदी की वक्षी 28 करेंगे इस वक्षीट में पार्ट 23 साथ पूँच का चूहे के प्रशन दिये गए हैं फर्स्ट कोश्चन है सही विकल पर सही का निशान लगाओ पार्ट में चूहे की कितनी पूँचे हैं तो पार्ट में चूहे की साथ पूँचे हैं साथ लिखा हुआ है उसके आगे तिकमाक लगादो सही का निशान लगादो पार्ट में किसके तंग होने की बात की गई है तो पार्ट में चूहे के तंग होने की बात की गई है चुहे के सामने टिकमक लगा दो थर्ड है पार्ट में पहली बार चुहे ने अपनी कितनी पूछे कटवाई तो पार्ट में पहली बार चुहे ने अपनी एक पूँच कटवाई तो एक के आगे सही का निशान लगा दो नेक्स है चुहा अपनी पूँच किस से कटवाता था? चुहा अपनी पूँच नाई से कटवाता था नाई पर सही का निशान लगा लो बच्चो आपको पाठ तेज पढ़ना है साथ पूँच का चुहा तबी आप इन प्रशनों के उत्तर दे सकते हो नेक्स कोशन है सही शब चुनकर रिक्सतान भरिये डैश पूँच कटने के बाद चुहे को पाँच पूच का चुहा कहकर चड़ाया जाता था कितनी पूँच? 2 पूँच कटने के बाद क्योंकि चुहे की 7 पूच थी साथ के बाद दो काट देंगे तभी तो पांच बचेगी इसलिए दो पूच काटने के बाद चुहे को पांच पूच का चुहा कहकर चड़ाया जाता था नेक्स्ट है छे पूच काटने के बाद चुहे को डैश पूच का चुहा कहकर चड़ाया जाता था साथ पूछ सी चुए की छे काट दी तो कितनी बची एक तो इसलिए छे पूछ काटने पर उसे एक पूछ का चूह कहकर चड़ाया जाता था नेक्स्ट कोश्चन है चूहा बार-बार किसके पास गया और क्यूं इसका उत्तर है चूहा नाई के पास अपनी पूछ कटवाने के लिए बार-बार गया नेक्स्ट कोश्चन है सब उस चूहे को क्या कहकर चड़ाते थे अंसर है सब उस चूहे को साथ पूछ का चूहा कहकर चड़ाते थे नेक्स्ट कोश्चन है चूहे की कितनी पूछ थी तो चुहे की साथ पूँच थी Next question है कहानी में से छाट कर लिखो चंदरबिंदू वाला एक शब लिखना है मैंने लिखा हुआ है पूँच देखो पूँच में चंदरबिंदू आ रही है पाके उपर Next है फा अक्षर वाला एक शब तो मैंने लिखा हुआ है फिर ये दोनों शब पार्ट में आये थे Fifth question है का अत्वा की से रिक्स्तान भरिये हमें का और की से रिक्स्तान भरना है जैसे एक पूँच का चुहा का से पूँच और चुहा जुड़े हुए है इसलिए ऐसे ही हमें नीचे वाले sentences को भरना है का और की से एक पूँच का शेर एक पूँच की लोमडी एक पूँच का तोता एक पूँच की चुहिया Last question है चुहे का चित्र बना कर उसमें रंग भरना है मैंने चुहे का चित्र बना रखा है और उसमें कलर भी कर रखा है आप भी ऐसा ही चित्र बना लीजिए और उसमें कलर करिए तो बच्चों ये थी हमारी क्लास फर्स्ट की हिंदी की वक्षिट 28 आप हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि आपको आगे भी ऐसे ये वीडियोस मिलती रहें